नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Komal Behl, welcome to my YouTube channel Shri Ayurveda. दोस्तों, इस एपिसोड में हम लोग पढ़ेंगे मर्म विभाग शरीर अध्याय यानी कि चैप्टर नंबर फोर, ASHTANG HRIDAY SHARIR STHAN। ASHTANG HRIDAY SHARIR STHAN का चैप्टर नंबर फोर, मर्म विभाग शरीर अध्याय। इससे पहले मैंने ये चैप्टर जो आपको पढ़ाया था वो डायग्रामेटिकली पढ़ाया था। पहले मैंने आपको ये बताया था कि हमारे शरीर में डायग्राम के थ्रू कि कौन से मर्म की क्या स्थान, क्या लोकेशन होता है और कौन से मर्म के विध होने पर क्या लक्षण होते हैं, ठीक है। और उसका लिंक जो है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ, ठीक है। आप वो चाहे तो पहले उस वीडियो के गो थ्रू हो जाइए, फिर उसके बाद इस वीडियो को आप पढ़ सकते हैं, ताकि आपको एग्जैक्टली डायग्रामेटिकली पता चल जाए कि मर्म की लोकेशन क्या होती है और उसके लक्षण भी उसी में बताए हुए हैं। तो चलिए इसमें आप थ्योरेटिकली इस अध्याय में मैं आपको बताती हूँ नोट्स के थ्रू मर्म के बारे में और अलग-अलग मर्म, उनके स्थान के बारे में और उनके विधि लक्षण के बारे में। मर्म की संख्या कितनी होती है? 107। शाखागत मर्म मतलब प्रत्येक शाखा में 11 मर्म होते हैं, तो टोटल शाखागत मर्म कितने होते हैं? 44। कोष्ठगत मर्म होते हैं 3 एंड उरे मर्म जो होते हैं थोरेक्स एरिया में वो होते हैं 9, पृष्ठ मर्म होते हैं 14 एंड ऊर्ध्व जत्रुगत मर्म होते हैं 37, ठीक है। मैं फिर से रिपीट करती हूँ, मर्म की संख्या होती है 107, शाखागत मर्म होते हैं चौवालीस, फोर्टी फोर, प्रत्येक शाखा में 11 के हिसाब से, और फिर कोष्ठगत मर्म होते हैं 3 और, अ, उरे मर्म जो होते हैं थोरेक्स एरिया में वो होते हैं 9, पृष्ठ मर्म जो होते हैं जो हमारे पीठ में होते हैं 14 एंड ऊर्ध्व जत्रुगत मर्म जो होते हैं वो होते हैं 37। शाखा मर्म अब देखिए, तल हृदय मैंने आपको बताया था कि जो हमारे फुट सोल के सेंटर में होता है, इसके विध होने पर रुजा से मृत्यु हो जाती है। क्षिप्र मर्म जो है हमारा ग्रेट टो और अंगूठे के बीच में बताया था, मतलब पैर के अंगूठे और उंगली के बीच में जो क्षिप्र मर्म होता है दोनों पैरों में, इसके विध होने पर आक्षेप से मृत्यु होती है। कूर्च मर्म जो होता है ये भी मैंने आपको बताया था कि हमारे पैर के ऊपर वाले हिस्से में वेंट्रल साइड पे होता है ये, जिसके विध होने पर पाद श्रमण या कंप होता है। कूर्च शिर भी उसी के आसपास ही होता है। इसमें शोफ और रुजा मतलब पेन और शोफ स्वेलिंग हो जाती है इसके विध होने पर। गुल्फ एंकल पे जो मर्म होता है इसमें पेन, स्तंभन, स्टिफनेस है, रुक स्तंभन, गति मांद्यकर मतलब कि चलने में थोड़ी गति मंद हो जाती है। इंद्रवस्ती जो होता है हमारे काफ मसल मतलब बैक साइड में हमारे जो लोअर लेग के जो काफ मसल्स जहाँ पे होते हैं वहाँ पे, मतलब, अ, फ्रंट साइड पे बोन है और बैक साइड पे जो काफ मसल्स है वहाँ पे होता है। इससे, अ, इसके विध होने पर, इंद्रवस्ती के विध होने पर रक्त क्षय से मृत्यु होती है। जानू, जानू मतलब कि नीस पे जो हमारे मर्म होते हैं ये अगर विध हो जाए तो जीवित रह जाने पर खंजता हो जाती है, ठीक है, लड़खड़ा के चलने लगता है।
नेक्स्ट है आणी। आणी है, उर्वी है, मतलब कि जानू से ऊपर, नी से ऊपर अगर आप थाइज वाले एरिया की तरफ चलें, ऊपर की तरफ चलें तो आणी आएगा पहले तो, जिसमें अगर विध हो जाए तो उरु स्तंभ एवं शोफ कर होता है ये, मतलब थाइस के एरियाज को स्टिफ कर देता है और शोफ कर होता है। उर्वी होता है कि इसमें रक्त क्षय के कारण शक्ति शोष हो जाता है अगर ये विध हो जाए तो। लोहिताक्ष भी ग्रोइन एरिया में होता है, रक्त क्षय के कारण पक्षाघात होता है अगर ये विध हो जाए तो, ठीक है। आप चाहें तो एक बार डायग्रामेटिकली जो है ज़रूर देखिएगा वीडियो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, जिससे आपको पढ़ना और भी इजी हो जाएगा। विटप जो है, विटप जो हमारे बिल्कुल स्क्रॉटल एरिया में होता है, इसके विध होने पर षंडता आ जाती है। कोष्ठगत मर्म, कोष्ठगत मर्म हमने कितने पढ़े थे? तीन। एक तो है गुद मर्म, दूसरा है बस्ती मर्म और तीसरा है नाभि मर्म। गुद मर्म में क्या होता है, अगर विध हो जाए तो स्थूल आंत्र बद्ध हो जाती है, ठीक है, इंटेस्टाइनल ससेप्शन हो जाता है। फिर उसके बाद विड एवं वात का सरण और सद, सद्योघन। तो ये एक तो इसमें क्या होता है कि जो गुदा में मर्म है उसमें अगर विद्धता हो जाए तो जो स्थूल आंत्र होती है, मतलब कि लार्ज इंटेस्टाइन है, उसमें रुकावट हो जाती है, पैरालिटिक मूवमेंट्स उसमें कम हो जाती है, बद्धता हो जाती है, और वायु और पुरुष का पास ना होना, ठीक है, स्टूल पास ना होना, विड एवं वात का सरण एवं सद्योघन, ठीक है, उसी टाइम ये मृत्यु हो सकती है। वस्ती वर्म जो है, वस्ती मर्म जो है, इसमें विध होने पर धनु वक्र, ठीक है, धनुष के समान टेढ़ा हो जाता है, और अल्प मांस रक्त युक्त और अधोमुख कटी के मध्यम में एंड अश्मरी व्रण के अतिरिक्त विध होने पर मृत्यु, ठीक है। मैं आपको फिर से ये समझाती हूँ, पहले एक बार पूरा पूरा पढ़ लेते हैं कि अश्मरी व्रण में दोनों और विध होने पर मृत्यु और मूत्रस्रावी व्रण उत्पत्ति होती है। तो सबसे पहले है कि बस्ती मर्म जो है इसमें धनु वक्रता हो जाती है एंड और भी लोकेशंस जैसे कि वस्ती के आसपास अल्प मांस रक्त युक्त अगर कोई जगह है, अधोमुख कटी के मध्य में अश्मरी व्रण के अतिरिक्त अगर कहीं विध हो गया तो मृत्यु हो जाती है। अश्मरी व्रण के दोनों और विध होने पर मृत्यु और मूत्र स्राव व्रण की उत्पत्ति होती है, ठीक है। तो इसमें है कि मूत्र स्राव जहाँ से मूत्र निकलता है जिस रास्ते से, यूरिनरी ट्रैक से, ठीक है, वहाँ पे व्रण की उत्पत्ति हो जाती है। नाभि मर्म में क्या होता है कि आम एवं पक्वाशय के मध्य में नाभि होती है, इसकी एक तो लोकेशन बताई है, मतलब आमाशय और पक्वाशय के मध्य में नाभि होती है, सर्व सिराओं का आश्रय माना है और इसका विध हो गया, मतलब कि नाभि मर्म का विध हो गया तो ये सद्य प्राणहर होता है।
अब है थोरेसिक एरिया में, यानी कि उरोगत या फिर ऊर्ध्व जत्रुगत मर्म जो होते हैं, जिसकी हमने संख्या पढ़ी थी सैंतीस, ठीक है। तो इसमें सबसे पहले है हृदय। हृदय को पहले तो उसके बारे में क्या कहा गया है वो पढ़ते हैं। तो हृदय जो है इसको अमाशय का द्वार बोला गया है, फिर उसके बाद सत्व आदि धाम बोला गया है, और स्तन उरय मतलब कि दोनों स्तन के बीच में और कोष्ठ के मध्य में होता है, और ये सद्य प्राणहर होता है अगर इसमें विध हो जाए। स्तन रोहित मर्म जो होते हैं, देखिए एक तो है स्तन मूल कि दो मर्म जो होते हैं दोनों स्तनों के नीचे होते हैं, दैट इज स्तन मूल। एक है स्तन रोहित, मतलब कि दोनों स्तनों के ऊपर होते हैं। तो स्तन रोहित जो होते हैं विध होने पर कोष्ठ का रक्त से परिपूर्ण होना ये लक्षण बताया है, ठीक है। स्तन रोहित में कोष्ठ का रक्त से परिपूर्ण होना बताया गया है, जबकि स्तन मूल में विध हो तो कोष्ठ का कफ से परिपूर्ण होना बताया गया है। अपस्तंभ जो है इसमें क्या होता है कि उर के पार्श्व में अनिलवाही नाड़ियाँ, कोष्ठ का रक्त से पूर्ण होना, श्वास का से मृत्यु। तो इसमें आपने इतना याद रखना है कि कोष्ठ का रक्त से पूर्ण हो जाता है अगर अपस्तंभ मर्म विध होता है तो, और श्वास का से मृत्यु हो जाती है। अपलाप में क्या होता है कि कोष्ठ, ये सारे मर्म मैंने ऑलरेडी उस डायग्राम में इससे पहले जो वीडियो है, ठीक है, चैप्टर फोर की, तो उस डाय उसमें मैंने डायग्रामेटिकली समझाए हुए हैं कि अपलाप कहाँ पे होता है और स्तन मूल कहाँ पे है, अपस्तंभ कहाँ पे है। तो ये सारे वैसे जो मर्म है ये तो थोरेसिक एरिया में है, ठीक है। तो वहाँ पे लोकेशन मैंने एग्जैक्ट बताई हुई है, आप उस वीडियो को ज़रूर रेफ़र करिएगा, ठीक है, और अपने नोट्स में उस डायग्राम को बनाइएगा ताकि आपको और अच्छे से समझ आए। तो अपलाप जो है ये ऊर्ध्व जत्रुगत मर्म में से अपलाप भी एक मर्म है। इसमें विध होने पर कोष्ठ में रक्त एवं पुए बन जाती है जिससे मृत्यु होती है। कटिक तरुण में क्या होता है कि रक्त क्षय के कारण पांडु और हीन रूप से मृत्यु। कुकुंदर में क्या होता है कि अधय काय में चेष्टा हानि होती है, स्पर्श ज्ञान का अभाव होता है। नितंब में क्या होता है कि अधय शरीर में शोफ और दौर्बल्य से मरण होता है। तो कोष्ठ में रक्त की परिपूर्णता किस किस के विध होने पर होती है? एक तो स्तन रोहित का हमने पढ़ा, एक हमने पढ़ा अपस्तंभ का, ठीक है, और एक हमने पढ़ा अपलाप का, जिसमें अपलाप में क्या होता है कि रक्त और पुए दोनों बनते हैं, उससे परिपूर्ण हो जाता है कोष्ठ। और कोष्ठ में कफ परिपूर्ण किस में होता है? स्तन मूल के विध होने पर। कटिक तरुण में तो हमने पढ़ा कि रक्त क्षय से पांडु होता है जिससे मृत्यु हो जाती है। कुकुंदर क्या होता है कि अधय काय में चेष्टा हानि है, स्पर्श ज्ञान का अभाव। नितंब में भी अधय शरीर में शोफ और दौर्बल्य मरण होता है, ठीक है।
नेक्स्ट आ जाता है बृहति मर्म। बृहति मर्म में क्या होता है, रक्तक्षय से मृत्यु। फिर अंश फलक मर्म, ये शोल्डर के आसपास के मर्म है, ठीक है, ऊर्ध्व जत्रुगत एरिया में, मतलब थोरेसिक एरिया में। तो अंश फलक मर्म में वेधन से बाहु से वेधन, मतलब ये मर्म में वेधन से बाहु में निश्चेतना, ठीक है, एवं शोष होता है कि बाहु की मूवमेंट जो है कम हो जाती है, बाहु जो है सूखने लगती है। अंश मर्म में क्या होता है कि बाहु क्रिया हर हुए, मतलब कि वही बात है कि बाहु की क्रिया जो है हर, मतलब ये हर लेता है अगर अंश मर्म में विध हो जाए। नीला एवं मन्या, इनके वेधन से स्वर और आ, स्वर नाश हो जाता है, स्वर की विकृति होती है और रस का अज्ञान होता है, ठीक है। हमने ये थ्रोट के रीजन में आ, मैंने आपको बताया था कि नीला और मन्या जो है ये होती हैं और मातृका भी वहीं पे होती हैं। ये चार सिराएँ होती हैं, ठीक है, गले की। तो नीला एवं मन्या इनके वेदन से स्वर नाश होता है, स्वर में विकृति होती है, क्योंकि वोकल एरिया के आसपास की मर्म होते हैं और रस का अज्ञान होता है। मातृका से सद्य प्राणहर है, क्रकाटिका से आ, सिर में कंप होता है और विधुर जो कान के पास है, ये क्वेश्चन भी कई बार आया हुआ है। तो विधुर जो है इसमें श्रवण शक्ति नाश हो जाती है, मतलब बधिरता आ जाती है। फर्ण मर्म जो है, देखिए क्वेश्चन विधुर से भी आया हुआ है, विटप से भी आया हुआ है, ठीक है। विटप में हमने पढ़ा था स्क्रॉटल एरिया में होता है और शंडता आ जाती है उसके विध होने पर। फर्ण मर्म जो नाक के अग्रभाग में होता है, तो इसमें क्या है, गंध ज्ञान की हानि होती है। अपार्ग मार सॉरी अपांग मर्म जो कि अपांग मर्म है, आवर्त है, ये हमारे स्कल के एरिया में होते हैं, ठीक है। तो दोनों में अंधता हो जाती है। शंख मर्म में सद्य प्राणहर है, मतलब कि जो मर्म हमारे शंख एरिया में यानी कि टेम्पोरल रीजन में होता है। उत्क्षेप एवं स्थपनी ये विशल्यघन मर्म होते हैं और फिर श्रृंगाटक मर्म ये सद्य प्राणहर होते हैं। नेक्स्ट आपका आ जाता है सीमंत। ये भी हमारे स्कल एरिया पे मर्म होता है, ठीक है। इसके वेदन होने पे भ्रम, उन्माद और मन का नाश होने से मृत्यु होती है। और अधिप मर्म जो है ये भी सद्य प्राणहर होता है। अब मर्म का सामान्य लक्षण क्या बताया है, देखिए विषम स्पंदन पीड़ित रुख, ठीक है। एक तो विषम स्पंदन होता है और इसमें पेन होती है, ठीक है। ये मतलब सामान्य विध होने के लक्षण जो हैं, विषम स्पंदन पीड़ित रुख, अस्थि स्नायु धमनी एवं सिरा एवं संधि के समागम स्थल पर विशेष रूप से मर्म स्थित होता है। तो ये मेनली आचार्यों ने बताया है कि ऐसी जगह जहाँ पे अस्थि, संधि, स्नायु और सिरा, धमनी इनका संगम होता है, इनका समागम होता है, उस स्थल पर विशेष रूप से मर्म स्थित होते हैं। मर्म के भेद छः होते हैं, ठीक है। तो लोकेशन के हिसाब से छः भेद होते हैं, मांस मर्म, अस्थि मर्म, स्नायु मर्म, सिरा मर्म और संधि मर्म।
मांस, अस्थि, स्नायु, सिरा, संधि, ठीक है, और धमनी मर्म। धमनी मर्म आपको याद रखना है कि केवल आचार्य वाग्भट ने इसका वर्णन किया है, बाकी आचार्यों ने इसका वर्णन नहीं किया है। तो मांस मर्म की संख्या कितनी हुई? दस। पहले मैं आपको इसकी काउंटिंग बता देती हूँ, ठीक है। मांस मर्म की संख्या कितनी हुई? दस। अस्थि मर्म की संख्या कितनी हुई? आठ, ठीक है। अब दस मांस मर्म में चार है इंद्रवस्ती और चार है तल हृदय और दो है स्तन रोहित, ठीक है। तो आपने कैसे याद रखना है, इसमें मांस मर्म में तीन ही प्रकार के मर्म आते हैं, इंद्रवस्ती है, तल हृदय है और स्तन रोहित है, तीनों मांस मर्म हैं। चार इंद्रवस्ती, चार तल हृदय और दो स्तन रहित। स्तन दो होते हैं, ठीक है, तो उसके ऊपर के दो मर्म जो है दैट इज़ स्तन रोहित। अस्थि मर्म आठ होते हैं, दो शंखक, दो कटिक तरुण, दो नितंब, दो अंशफलक, दो शंखक, दो कटिक तरुण, दो अंशफलक और दो नितंब, ठीक है। अब नेक्स्ट है कि जो स्नायु मर्म होते हैं इसकी संख्या होती है ट्वेंटी थ्री। संख्या थोड़ी सी ऊपर नीचे हो सकती है आचार्य सुश्रुत और आचार्य वाग्भट के मत से, ठीक है, तो आप इसको ज़्यादा अच्छे से ध्यान दीजिए। स्नायु मर्म जो है वो ट्वेंटी थ्री होते हैं। आप एक बार एक आचार्य का, यानी कि जैसे हम अभी ASHTANG HRIDAY का पढ़ रहे हैं, इसका आप अच्छे से याद कर लेंगे तो आपको सुश्रुत का ईजिली लर्न हो जाएगा, क्योंकि ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता। आफ्टर ऑल आचार्य वाग्भट ने इनका जो ASHTANG HRIDAY है, अष्टांग संग्रह है, ये चरक और सुश्रुत के मिले जुले मतों का वर्णन है, ठीक है। मिले जुले जो उन्होंने जो भी उन्होंने उनका मत है चरक जी का, सुश्रुत जी का, तो उसको दोनों को लेकर के मिलजुल के बनाया है ASHTANG HRIDAY और अष्टांग संग्रह। स्नायु मर्म जो है वो ट्वेंटी थ्री हैं, जिसमें आणी चार, कूर्च चार, कूर्च शिर चार और अपांग चार, सॉरी अपांग दो, क्षिप्र चार, उत्क्षेप दो, अंश दो, बस्ती एक, ठीक है। तो कूर्च चार, कूर्च शिर चार, आणी चार और क्षिप्र चार, ये सारे स्नायु मर्म के अंडर आते हैं। तो पहले चार वाले आपने याद करने हैं, आणी, कूर्च, कूर्च शिर और क्षिप्र मर्म। फिर उसके बाद है उत्क्षेप, अंश और अपांग, ये दो दो हैं, उत्क्षेप, अंश और अपांग। फिर एक है बस्ती मर्म, ठीक है। तो इस तरह से स्नायु मर्म हो गए ट्वेंटी थ्री। धमनी मर्म जो कि आचार्य वाग्भट की स्पेशल देन है, तो ये है नौ, ठीक है। पूछा भी गया है कि धमनी मर्म का वर्णन किसने किया है, तो वाग्भट जी ने किया है। तो धमनी मर्म जो है इसकी संख्या होती है नौ। नौ कौन से हैं? एक तो है गुद, दूसरा अपस्तंभ, एक गुद हो गया, दो अपस्तंभ है, दो विधुर है, चार श्रृंगाटक है, ठीक है। चार श्रृंगाटक, दो अपस्तंभ, दो विधुर और एक गुद, ये है नौ धमनी मर्म। सिरा मर्म जो है सॉरी थर्टी सेवन है, ठीक है। बृहति, मातृका, नीला, मन्या, कक्षधर, फण, विटप, पार्श्व संधि, स्तनमूल, अपलाप और उर्वी एवं लोहिताक्ष, ये आपने जस्ट एक दो रीडिंग्स देनी है, ठीक है। तो इसमें है कि बृहति, मातृका, नीला, मन्या, कक्षधर, फण, विटप, पार्श्व संधि, स्तनमूल, अपलाप, उर्वी और लोहिताक्ष, ये आपके सिरा मर्म आ जाते हैं। और सिरा मर्म कितने हैं? थर्टी सेवन। स्नायु मर्म कितने हैं? ट्वेंटी थ्री। अस्थि मर्म कितने हैं? आठ। और मांस मर्म कितने हैं? दस। एंड धमनी मर्म कितने हैं? नौ। सिरा मर्म कितने हैं? थर्टी सेवन। स्नायु मर्म कितने हैं? ट्वेंटी थ्री। संधि मर्म जो है ये बीस हैं, ठीक है। जैसे कि आवर्त, मणिबंध, मैं आपको इसके निमोनिक्स जो है जब सुश्रुत संहिता पढ़ाऊंगी मर्म का तो मैं आपको निमोनिक्स भी बताऊंगी, ठीक है। तो आवर्त है संधि मर्म में, और मणिबंध है, क्रकाटिका, जानू, अधिपति, कुकुंदर, सीमंत और कपूर और गुल्फ, ठीक है। ये संधि मर्म बीस प्रकार के आ जाते हैं, जिसमें सीमंत पाँच है, अधिपति एक है और बाकी सारे दो हैं, ठीक है। सीमंत पाँच, अधिपति एक, बाकी सारे दो हैं। आवर्त, मणिबंध, क्रकाटिका, जानू, कुकुंदर, कूपर सॉरी कपूर और गुल्फ, ये सारे दो दो हैं और सीमंत पाँच है, अधिपति एक है। सुश्रुत जी ने गुदा को मांस मर्म कहा है, ठीक है। आचार्य सुश्रुत ने गुदा को मांस मर्म बताया है, जबकि वाग्भट जी ने गुदा को धमनी मर्म के अंतर्गत रखा है। और आचार्य सुश्रुत जी ने यहाँ पे डिफरेंशियल पॉइंट क्या है कि कक्षधर, विटप एवं विधुर, ठीक है, कक्षधर है, विटप है, विधुर है, इनको आचार्य सुश्रुत ने स्नायु मर्म कहा है, ठीक है। जबकि आचार्य वाग्भट ने विटप को, कक्षधर को, इसको सिरा मर्म कहा है, ठीक है। तो कक्षधर, विटप और विधुर को आचार्य सुश्रुत ने स्नायु मर्म कहा है। कक्षधर, विटप को आचार्य वाग्भट जी ने क्या कहा है? सिरा मर्म। और इन्होंने विधुर जो है, जो हमने पढ़ा था विधुर जिसके विध होने पर आ जाती है, क्या आती है, बधिरता होती है, तो उन्होंने विधुर जो है वो धमनी मर्म के अंतर्गत रखा है वाग्भट जी ने, ठीक है, जबकि सुश्रुत ने स्नायु मर्म के अंतर्गत रखा है। और श्रृंगाटक, अपस्तंभ, अप, अपांग को सिरा मर्म कहा है आचार्य सुश्रुत ने। धमनी मर्म का उल्लेख केवल वाग्भट ने किया है। मर्म विध के लक्षण क्या होते हैं? देखिए, मांस मर्म के विध होने पर ये आ, मैंने आपको अलग अलग मर्म के बताए हैं कि कौन कौन से मर्म के क्या विध लक्षण हैं, लेकिन ओवरऑल अगर ब्रीफली देखें तो मांस मर्म के विध होने पर निरंतर रक्तस्राव होता है, एक्सेस ब्लीडिंग होती है, मांसोदक समान पतला स्राव आता है, पांडुता होती है। अब रक्त स्राव होगा तो पांडु तो आएगा ही। फिर उसके बाद इंद्र ज्ञान का अन, इंद्र अज्ञान का अनु, आ, मतलब अनुभव होता है कि जो इंद्र का ज्ञान है उसका अभाव हो जाता है और मृत्यु हो जाती है। मतलब एक्सेस ब्लीडिंग है, पांडु है, इंद्रिय ज्ञान अभाव है, मृत्यु है, मांसोदक के समान पतला स्राव है। अस्थि मर्म में क्या होता है कि मज्जा आश्रित जो स्वच्छ स्राव का रुक रुक कर होना और रुजा होनी। स्नायु मर्म का क्या होता है, आयाम है, आक्षेप है, मतलब जहाँ पे स्नायु वर्ड है वहाँ पे आक्षेप वर्ड तो ज़रूर आएगा ही आएगा, ठीक है। तो इसमें है कि आयाम, आक्षेप, स्तंभ, वेदना, अशक्ति, ठीक है, और फिर अंग विकलता और मृत्यु। धमनी मर्म में क्या होता है कि स शब्द फेन युक्त उष्ण स्राव होना, विसंगता होनी, स शब्द फेन युक्त उष्ण स्राव और विसंगता। सिरा मर्म में क्या होता है कि सांद्र बहु रक्त स्राव, ठीक है, और गाढ़ा सा और एक्सेस ब्लीडिंग और तृष्णा, भ्रम, श्वास, मोह, हिक्का, इन ये सब होते हैं और इनसे मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट है कि जो कालांतर प्राणहर मर्म होते हैं, ये आचार्य वाग्भट और सुश्रुत दोनों ने थर्टी थ्री बताए हैं कालांतर प्राणहर मर्म, ठीक है। आप संख्या याद रखिएगा, ठीक है। एक बार मैं आपको रीडिंग कर देती हूँ कि इसमें कौन कौन से मर्म होते हैं, जैसे कि अपस्तंभ है, तल हृदय है, आ, मतलब कि ये जो मर्म है, अब मैं आपको जो अलग अलग बता रही हूँ, ठीक है, बेस जो है वो है कि प्राण कितने टाइम में ये हरने वाले होते हैं, ठीक है। जो कालांतर प्राणहर मर्म होते हैं ये पंद्रह दिन में प्राण हरने वाले होते हैं, ठीक है। और जैसे विशल्यघन मर्म है, ये जैसे शल्य बाहर निकाल दिया तो मृत्यु हो जाती है। एक है रुजाकर मर्म, एक है वैकल्यकर मर्म जो विकलांगता लाते हैं। तो इस तरह से मर्म जो है प्राण कितनी देर में हरते हैं, क्या लक्षण है, उस बेस पे अब इनको अलग अलग डिवाइड किया गया है। जैसे कि कालांतर प्राणहर मर्म जो होते हैं थर्टी थ्री हैं, विशल्यघन मर्म जो है वो तीन है। तीन कौन से हैं? दो उत्क्षेप है और एक स्थपनी। रुजाकर मर्म आठ होते हैं, कूर्च शिर चार, गुल्फ दो और मणिबंध दो, ठीक है। मतलब एंकल में और रिस्ट में दो दो एंड एक कूर्च शिर होता है, मतलब चार संख्या में होते हैं कूर्च शिर। वैकल्यकर मर्म जो होते हैं वो है फोर्टी फोर, ठीक है। शेष जितने भी रह गए वो फोर्टी फोर रह गए हैं शाखा वाले, तो वैकल्यकर मर्म होते हैं। रुजाकर चार होते हैं, गुल्फ मणिबंध कूर्चशिर विशल्यगण तीन होते हैं, दो स्थप दो उत्क्षेप और एक स्थपनी। स्थपनी मैंने आपको बताया था कि आईब्रोज के भ्रू के मध्य में होते हैं एक मर्म, और बाकी ये कालांतर प्राणहर मर्म वो होते हैं थर्टी थ्री संख्या में, जैसे कि अपस्तंभ है, तल हृदय है, पार्श्व संधि, कटिक तरुण। तो आपने मेनली संख्या याद रखनी है थर्टी थ्री, ठीक है। मर्म का परिमाण कितना होता है, अगर हम देखें विटप का, कक्षधर का, पूर्वी का, कूर्च शिर का, तो चार अंगुल परिमाण होता है। मणिबंध, गुल्फ और स्तनमूल का होता है दो अंगुल, जानु और कूर्पर का होता है तीन अंगुल। फिर उसके बाद जो अपान है, वस्ती है, हृदय, नाभि, नीला, सीमंत मात्रा का, श्रृंगाटक, मन्या, तो इसका आत्म पाणीतल सदृश है, ठीक है। तो आत्म पाणीतल मतलब कि उसी के शरीर का जो जो हथेली है, ठीक है, उसके जितना है, ठीक है। वैसे भी हम देखते हैं कि अगर हम in general modern medical science में पढ़ें कि हार्ट का साइज़ क्या है, तो वो कहते हैं आपकी फिस्ट जितना हार्ट का साइज़ है, मुट्ठी बंद करके जो फिस्ट बनती है उसका उतना हार्ट का साइज़ होता है। तो उसी हिसाब से बताया है आत्म मतलब स्वयं का पानी तल सदृश होता है, हृदय नाभि नीला मातृका मन्या सीमंत श्रृंगाटक अपान बस्ती इसका परिमाण होता है। शेष जो है बाकी बचे अर्ध अंगुल परिमाण के होते हैं। मर्म के विध होने पर रोगी की प्राण रक्षा के लिए अंगों को संधि स्थल से काट देना चाहिए, ठीक है। तो इसमें एम्प्यूटेशन बताया हुआ है कि मर्म विध हो गया तो रोगी के प्राण रक्षा के लिए अंगों को संधि स्थल से जहाँ पे जॉइंट है वहाँ से एम्प्यूटेट कर देना चाहिए, काट देना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा मर्म का थ्योरेटिकल पार्ट जो है वो फिनिश हुआ, ठीक है। और इसके बाद अब हम स्टार्ट करेंगे निदान स्थान एंड फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे हम चिकित्सा स्थान। इस तरह से हम धीरे धीरे ASHTANG HRIDAY जो है जल्द ही कंप्लीट कर लेंगे। आपको अगर ये नोट्स चाहिए तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, मतलब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Shri Ayurveda app का लिंक दिया हुआ है। आप लिंक पर क्लिक करेंगे तो Shri Ayurveda app में चले जाएंगे, वहाँ पे AIAPGET के नोट्स आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी वन टाइम फ़ीस है केवल सात सौ रुपये, ठीक है। और ये वन टाइम फ़ीस आपको देनी होती है और जब तक आपका एग्ज़ाम होता है तब तक हम लोग जो है वीकेंड पे नोट्स जो है रेगुलर बेसिस पर अपलोड करते रहते हैं। धन्यवाद।